हेलो बच्चों, लीजिए आज हम फिर से आ गए पाठ तीन खिलौनों की सभा में। पिछली कक्षा में हमने इसी पाठ से एक कंप्रीहेंशन किए थे, जिसको मैंने आप लोगों से कहा था कि अपने कॉपी में अच्छे से लिखिए, सुंदर हैंडराइटिंग में लिखिए और उसे याद कीजिए। तो आज हम करने जा रहे हैं कुछ टेक्स्ट बुक क्वेश्चन, जो कि पेज नंबर 25 में है, 25 में है। आइए देखते हैं प्रश्न तीन। सही शब्द लिखकर खाली जगह भरो। हाँ बच्चों, इन देखिए, इन तीनों, इन तीन शब्दों में से आपको हर एक प्रश्न में आपको भरना है, हर एक वाक्य में आपको भरना है। जैसे नंबर क तो कर दिया गया है, देखिए एक कोने में खिलौनों की पिटारी रखी थी। हाँ बच्चों देखिए यहाँ से पिटारी यहाँ पे लिख दिया है। अभी बच गए दो, तो हमें कंप्यूटर और फुटबॉल में से चुनकर हमें यहाँ पर लिखना है। ये सब क्या है, खाली जगह भरो, और इंग्लिश में हम कहते हैं फिल इन द ब्लैंक्स. तो आइए देखते हैं बच्चों, नंबर ख, सावरी मनु डैश पर ही खेलते हैं। हाँ बच्चों, सावरी और मनु कहाँ पर खेलते हैं? कंप्यूटर ना। हाँ, तो यहाँ पर आप क्या लिखिएगा, कंप्यूटर। ठीक है बच्चों, क्या लिखिएगा यहाँ पर, कंप्यूटर। तो रहा ग, मनु पंप से डैश में हवा भरता है। हाँ बच्चों, पंप से मनु ने आ, कहानी के आखिरी में कहाँ पर पंप से हवा भर रहा था वो बच्चों? फुटबॉल, क्योंकि फुटबॉल क्या हो गई थी, पिचक गई थी ना। हाँ, तो यहाँ पर उत्तर है फुटबॉल। ठीक है बच्चों, हाँ, नंबर ख कंप्यूटर, नंबर ग फुटबॉल। आइए देखते हैं अगली स्लाइड में मैंने लिख दिए हैं। तो देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पर प्रश्न तीन के उत्तर लिख दिए हैं। आइए आप सब भी मेरे साथ पढ़िए। सही शब्द लिखकर खाली जगह भरो। नंबर क, एक कोने में खिलौनों की पिटारी रखी थी। नंबर ख, सावरी मनु कंप्यूटर पर ही खेलते हैं। नंबर ग, मनु पंप से फुटबॉल में हवा भरता है। देखा बच्चों, तो आइए चलते हैं और कुछ और प्रश्न करते हैं।
तो बच्चों, ये प्रश्न जो मैंने यहाँ पर दिए हैं, नंबर एक, ये है आपके पेज नंबर ट्वेंटी सिक्स से, आपके गुंजन किताब के पेज नंबर ट्वेंटी सिक्स से। ठीक है बच्चों, देखिए, इनके दो दो शब्द लिखो। हाँ बच्चों, हमें और दो दो शब्द लिखने हैं। किनके? आइए देखते हैं। ड ड से बनाया गया लूडो। देखिए यहाँ पे लूडो का प्रयोग हुआ है ना, यूज किया है यहाँ पर। हाँ, लूडो। आपको और भी ऐसे दो बनाने हैं, दो और शब्द बनाने हैं। ठीक है, और ये है ढ। ढ से यहाँ पर बनाकर दिया है ढकना। हमें और दो शब्द बनाने हैं। कौन सा यूज करके, कौन सा वर्ण यूज करके? ढ। आगे चलते हैं, ये है अड़ा। अड़ा से गुड़िया बनाकर दिया है हमें। हमें और भी दो शब्द लिखने हैं यहाँ पर। ठीक है बच्चों, और देखिए ये आखिरी वाला आढ़ा। आढ़ा से क्या दिया? ओढ़नी। ओढ़नी से भी हमें और क्या करना पड़ेगा बच्चों, यहाँ पर और दो शब्द लिखने होंगे। तो बच्चों, अगले स्लाइड में मैंने इन लोग के आंसर लिख दिए हैं, लेकिन आप अपने मर्जी से भी लिख सकते हैं, मेरा उत्तर ही सही है वो बात नहीं है। ठीक है बच्चों, आइए चलते हैं और देखते हैं इसका उत्तर अगले स्लाइड में। तो देखिए बच्चों, मैंने इन प्रश्नों का उत्तर लिख दिए हैं। देखिए, ड से मैंने लिखा डफली डमरू। क्या लिखा मैंने बच्चों ड से? डफली डमरू। ढ से ढक्कन ढाल। क्या लिखा मैंने? ढक्कन ढाल। अढ़ से पकौड़ी थोरी, पकौड़ी थोरी। अढ़ से चढ़ाई पढ़ाई, चढ़ाई पढ़ाई। चलिए बच्चों, मेरे साथ और एक बार आप सब मिलकर पढ़ लीजिए। इनके दो दो शब्द लिखो। तो बच्चों, हमें इन वर्णों से दो दो शब्द और भी लिखने थे। तो आइए पढ़ते हैं एक साथ। द से बनाया है लूडो, डफली, डमरू। ढ से ढकना, ढक्कन, ढाल। अड़ से गुड़िया, पकौड़ी, थोरी। अध से ओढ़नी, चढ़ाई, पढ़ाई। तो बच्चों, ये है मेरे शब्द। और मैंने आपसे क्या कहा था, आप अपने से भी अपनी मर्जी से शब्द लिख सकते हैं, लेकिन क्या होना पड़ेगा, वो सही होना पड़ेगा। ठीक है, स्पेलिंग सही होना पड़ेगा, तब सब करेक्ट होगा। तो आइए चलते हैं और अगले स्लाइड में और देखते हैं और आगे क्या प्रश्न है।
तो बच्चों, ये है प्रश्न दो, जो कि सेम पेज पेज नंबर 26 से दिए। आइए प्रश्न पढ़ते हैं। ज और फ के शब्द लिखो। देखिए बच्चों, ये ज, ये तो हम बोलते हैं ज, जब ये बिंदु लग जाते हैं ये बन जाते हैं ज। ज और फ के शब्द लिखो। तो हमें क्या करना है, इन वर्णों से हमें और भी तीन तीन शब्द लिखने हैं। पे एक पहला वाला तो कर दिया है मेज, तो हमें ऐसे और भी तीन शब्द बनाने हैं। जैसे फ से साफ, हमें और भी तीन शब्द बनाने हैं। तो बच्चों आइए चलते हैं अगले स्लाइड में, मैंने इनके उत्तर लिखे हैं। आइए चलते हैं। तो देखिए बच्चों, मैंने प्रश्न दो के उत्तर लिख दिए हैं यहाँ पर। तो बच्चों, जो मैं हमेशा कहती हूँ, जो मैं लिखती हूँ वही लिखना जरूरी नहीं है, आप अपने से भी शब्द बनाकर लिख सकते हैं, लेकिन क्या होना पड़ेगा, वो सही शब्द होना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, तो देखिए यहाँ पर मैंने ज और फ से तीन तीन शब्द लिख दिए हैं। आइए देखिए, चीज, तेज, आवाज। फ से सफाई, माफ, तूफान। देखा बच्चों, मैंने लिखे ना तीन तीन शब्द। तो आइए सब मिलकर एक साथ पढ़ते हैं। प्रश्न दो, ज और फ के शब्द लिखो। तो ज से क्या बना? मेज, चीज, तेज, आवाज। फ से बच्चों साफ, सफाई, माफ, तूफान। तो बच्चों समझ गए ना? हाँ, तो आइए चलते हैं अगले स्लाइड में बच्चों। चलिए, तो बच्चों ये रहा आपका आज का गृह कार्य, यानी कि होम टास्क, गृह कार्य। तो ये प्रश्न है आपके पेज नंबर 25 से बच्चों। तो आइए प्रश्न पढ़ते हैं। सही बात पर स्माइली बनाओ। हाँ बच्चों, देखिए नंबर क में दो दो ऑप्शन दिए हैं, ये एक, ये दो। ख में भी एक, दो, ग में भी एक, दो, घ में भी एक, दो। जो आपको दोनों में से सही लगे उसमें आपको क्या बनाना है, स्माइली बनाना है। देखिए क्या है, क्या करना है हमें।
मित्रों के साथ दौड़ भाग कर खेलने से हम, हाँ बच्चों, मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ दौड़ भाग कर खेलने से हम नंबर क, चुस्त रहते हैं, सुस्त रहते हैं। हाँ बच्चों, अगर हम मित्रों के साथ दौड़ भाग कर खेलते हैं तो हम कैसे रहते हैं? चुस्त रहते हैं या फिर सुस्त रहते हैं? चुस्त मतलब बच्चों एक्टिव, फुर्तीला, सुस्त मतलब लेजी। तो क्या लगता है बच्चों आपको, एक्टिव होते हो या लेजी होते हो दोस्तों के साथ खेलने से? एक्टिव होते हो ना, चुस्त होते हो ना? हाँ, तो यहाँ पर आप क्या लगाइए, स्माइली लगाइए। ठीक है बच्चों, उसी तरह आपको ख, ग और घ को भी करना है। आप करोगे ना बच्चों? ठीक है, तो बच्चों ये रहा आपका आज का गृह कार्य। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.